दोस्तों, स्वागत है आप सभी का बिहार समाचार में। दोस्तों, चलिए बिहार के तमाम पंद्रह बड़ी खबरों के बारे में इस वीडियो में जानते हैं। तो फटाफट से आप सभी कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं कि आप बिहार के किस जिले में रहते हैं। साथ ही अपनी तरफ से आप इस वीडियो को एक प्यारा लाइक जरूर कर दें। साथ ही आपके मन में अगर कोई भी सवाल हो तो आप हमें नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर पूछें।
आज की सबसे पहली खबर, बिहार में आज मिले 235 नए मरीज, एक्टिव केस भी घटे। जी हाँ, बिहार में पिछले 24 घंटे में कोरोना के 235 नए मरीज मिले हैं। वहीं एक्टिव केस घटकर तेईस पर पहुंच गया है। वहीं सबसे अधिक patna में 48 नए केस मिले हैं। इसके अलावा madhepura में 25 और purnea में 24 नए केस मिले हैं। अगली बड़ी खबर, बिहार के पांच जिलों में कोरोना के नए मरीज नहीं, सभी जिलों में 50 से कम मामले, जानी ताजा हाल। जी हाँ, बिहार में कोरोना संक्रमितों की संख्या में लगातार गिरावट दर्ज की जा रही है। एक बार फिर 24 घंटों के दौरान राज्य के पांच जिलों में नए कोरोना संक्रमित नहीं पाए गए हैं। इनमें jehanabad, kaimur, khagaria, sheikhpura और lakhisarai जिला शामिल है। इसके अलावा राज्य के किसी भी जिले में पचास संक्रमित नहीं पाए गए हैं। आपको बता दें कि patna जिले में सर्वाधिक अड़तालीस नए संक्रमित पाए गए हैं, जबकि राज्य में संक्रमण का दर अब दशमलव पच्चीस प्रतिशत रह गया है। राज्य में कुल दो सौ पैंतीस नए संक्रमित पाए गए हैं, जबकि इस दौरान तीन सौ अट्ठाईस लोग स्वस्थ भी हुए हैं। राज्य में एक्टिव केस की संख्या तेईस सौ चौवन रह गई है और रिकवरी रेट अंठानबे दशमलव चौबीस प्रतिशत हो गई है। संक्रमण को लेकर पंचानवे हजार सैंपल की जांच की गई थी। राज्य के जिन जिलों में नए कोरोना संक्रमित पाए गए हैं उनमें अररिया व अरवल में दो दो, औरंगाबाद में एक, बांका में दो, बेगूसराय में आठ, भागलपुर में चार, भोजपुर में पाँच, बक्सर में दो, दरभंगा में चार, पूर्वी चंपारण में तीन, गया में सात, गोपालगंज व Jamui में दस दस, katihar में चार, kishanganj में तीन, madhepura में पच्चीस, madhubani में तीन, munger में एक, Muzaffarpur में चार कोरोना मरीज पाए गए हैं। बड़ी खबर, बिहार में अभी जारी रहेगी ठंड, प्रदेश में औसत सामान्य से पाँच डिग्री सेल्सियस नीचे। जी हाँ, बिहार में अभी कुछ दिनों तक ठंड जारी रहेगी। प्रदेश में औसत तापमान सामान्य से पाँच डिग्री सेल्सियस नीचे है। फरवरी का तापमान पिछले सात सालों में सबसे कम है। आईएमडी की रिपोर्ट के मुताबिक अगले 48 घंटे में प्रदेश के औसत तापमान में दो से तीन डिग्री सेल्सियस की गिरावट दर्ज होने के आसार है। पछुआ हवा के आठ से दस किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से बहने की वजह से ठंड का अनुभव अधिक हो रहा है। हालांकि अगले 24 घंटे में उत्तर मध्य और उत्तर पूर्व में हल्की बारिश हो सकती है। पूरे प्रदेश में सामान्य से दो सौ तेईस फीसदी अधिक बारिश दर्ज की गई है।
अगली बड़ी खबर, बिहार में सबसे ठंडा स्थान रहा औरंगाबाद। आज से प्रदेश में घने कोहरे के आसार, patna में दो डिग्री गिरा पारा। जी हाँ, प्रदेश में धरातल से तीन किलोमीटर ऊंचाई तक ठंडी और शुष्क पछुआ हवा चल रही है। इसकी वजह से बिहार में पारा सामान्य से नीचे बना रहेगा। इसी बीच अगले 48 घंटे तक बिहार में कहीं भी बारिश के आसार नहीं है। अगले कुछ दिन प्रदेश के अधिकतर हिस्सों में मध्यम से घने बादल छाए रहने का पूर्वानुमान है। हालांकि दिन में धूप निकलने से ठंड कुछ कम महसूस हुई है। साथ ही आपको बता दें कि प्रदेश में सबसे कम न्यूनतम तापमान 6.7 डिग्री सेल्सियस औरंगाबाद में दर्ज किया गया है। इधर प्रदेश के उत्तर पूर्व के तमाम इलाकों में सामान्य से अधिक बारिश दर्ज की गई है। अगली बड़ी खबर, बिहार में एक महीने के बाद से गुलजार हुए जू और पार्क, दो बजे के बाद से नहीं मिलेगी एंट्री, जाने से पहले पढ़ ले सारे नियम। जी हाँ, एक महीने बाद से सोमवार से जू और पार्क फिर से खुल गए हैं। दर्शक सैर सपाटा करने लगे हैं। सोमवार को साप्ताहिक बंदी के कारण जू, गोलदर और म्यूजियम मंगलवार से यानी आज से खुलेंगे और सभी टूरिस्ट स्पॉट खुल जाएंगे। हालांकि सरकार पूरी तरह जू और पार्कों को नहीं खोल रही है। सभी टूरिस्ट स्थल अभी आम दर्शकों के लिए सुबह छह से दोपहर के दो बजे तक ही खुलेंगे, उसके बाद एंट्री बंद हो जाएगी। सरकार के अगले आदेश तक यही समय रहेगा। दर्शकों के लिए टूरिस्ट स्थलों पर सभी सुविधाएं बहाल रहेगी। जू में three D theatre, boating, trackless train, battery वाहन सभी चलेंगे। पार्कों में झूले और ओपन जिम संचालित रहेंगे। जू और पार्क प्रशासन पूरी एहतियात के साथ इन स्थलों को खोला जा रहा है। साथ ही गेट पर सैनिटाइजेशन और थर्मल स्क्रीनिंग की सुविधाएं रहेगी। मास्क भी अनिवार्य रखा गया है। इसके अलावा दर्शकों को पार्क के अंदर एक जगह पर समूह में रहना प्रतिबंधित रहेगा। सर्दी, खांसी और जुकाम वालों को एंट्री नहीं मिलेगी। दर्शक पानी की बोतल और सैनिटाइजर साथ में लाएंगे। अगली बड़ी खबर, बिहार में सीएम फिर अभियान पर निकलेंगे। मुख्यमंत्री चौदह से शुरू करेंगे जनता दरबार, बाईस से शुरू कर सकते हैं समाज सुधार अभियान। जी हाँ, लॉकडाउन में ढील के साथ साथ अब मुख्यमंत्री के स्थगित कार्यक्रम होने की सुगबुगाहट शुरू हो गई है। पिछले दिनों मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने समाज सुधार अभियान शुरू किया था। यह समाज सुधार अभियान शराबबंदी, दहेज प्रथा, बाल विवाह जैसी कुरीतियों को खत्म करने को लेकर शुरू की गई थी। मुख्यमंत्री नीतीश कुमार लगातार जिला मुख्यालय जाकर इन कार्यक्रम की समीक्षा करते थे। वे जनसभा को भी संबोधित करते थे, लेकिन कोरोना की तीसरी लहर में इसे पूरी तरह से स्थगित कर दिया गया था। लेकिन अब सूचना मिल रही है कि मुख्यमंत्री नीतीश कुमार समाज सुधार अभियान भी शुरू करेंगे। इसके अलावा मुख्यमंत्री नीतीश कुमार अगले हफ्ते से जनता दरबार भी शुरू कर देंगे। एक महीने में तीन जनता दरबार आयोजित होता है, लेकिन फरवरी में यह जनता दरबार महीने के दूसरे सोमवार यानी चौदह फरवरी को किया जाएगा। वहीं इक्कीस फरवरी को तीसरा जनता दरबार किया जाएगा। मिली जानकारी के मुताबिक मुख्यमंत्री बाईस और तेईस फरवरी को समाज सुधार यात्रा पर जाएंगे।
अगली बड़ी खबर, राज्य में जून तक तैयार होगा गंगा ब्रिज, khagaria से सुल्तानगंज तक का सफर आसान, शिक्षा, पर्यटन, व्यापार, धार्मिक पर्यटन का होगा विकास। जी हाँ, khagaria के परबत्ता प्रखंड अगवानी गंगा घाट से सुल्तानगंज तक निर्माणाधीन गंगा पुल अगले वर्ष 2023 के जून तक बनकर तैयार होने की उम्मीद है। इसको लेकर स्थानीय लोगों में खुशियां देखी जा रही है। आपको बता दें कि इस पुल के बनने से जहां लोगों को धार्मिक स्थल जाने में सहूलियत होगी, वहीं जिले के किसान और व्यापारियों को भी एक बेहतरीन विकल्प के साथ विस्तृत बाजार भी मिलेगा। गौरतलब है कि इस पुल के दोनों तरफ 25 किलोमीटर सड़क का निर्माण कराया जा रहा है। बताते चले कि अप्रोच पथ की जमीन का लगभग अधिग्रहण कर लिया गया है। अगवानी की तरफ निर्माणाधीन पिलर संख्या 15 के अलावा लगभग सभी पिलरों का निर्माण कार्य लगभग पूर्ण कर लिया गया है। फिलहाल यहां अभी सुपर स्ट्रक्चर एवं छत ढलाई का काम तेजी से किया जा रहा है। अगली बड़ी खबर, आरजेडी अकेले लड़ेगी एमएलसी चुनाव, एक सीट सीपीआई को, 8 फरवरी को तेजस्वी खुद करेंगे उम्मीदवारों के नाम की घोषणा।
ना।
राजद और कांग्रेस के रास्ते 24 सीटों पर होने वाले एमएलसी चुनाव में अलग होगी, क्योंकि राजद ने साफ कर दिया कि 23 सीटों पर उसके उम्मीदवार होंगे, जबकि एक सीट पर सीपीआई चुनाव लड़ेगी। इस बात की औपचारिक घोषणा 8 फरवरी यानी कि आज राजद की ओर से की जाएगी।
इस
पार्टी के प्रदेश अध्यक्ष जगदानंद सिंह ने खुद इस बात की पुष्टि की है। अगली बड़ी खबर, ठंड को लेकर डीएम का आदेश, patna में सुबह 9 बजे से शाम 3:30 बजे ही होगा विद्यालयों का संचालन। जी हाँ, कोरोना की तीसरी लहर कमजोर होने के बाद गाइडलाइन में छूट देते हुए सरकार ने 7 फरवरी से सभी प्राइवेट और सरकारी स्कूल खोल दिए हैं, लेकिन ठंड को देखते हुए स्कूल के समय में बदलाव किया गया है। डीएम डॉक्टर चंद्रशेखर सिंह ने ठंड को देखते हुए सभी सरकारी और प्राइवेट स्कूल को निर्देश दिया कि सुबह 9 से शाम 3:30 बजे तक स्कूल का संचालन करें। पहले से 8वीं कक्षा तक 50% उपस्थिति रखनी है। आंगनबाड़ी केंद्रों को भी खोलने और बंद करने का यही समय निर्धारित है। वहीं Bihar public school and children welfare association ने स्कूल खुलने की घोषणा का स्वागत किया है। संघ के अध्यक्ष डीके सिंह ने कहा कि यह छात्र हित में है। अगली बड़ी खबर, लालू प्रसाद 9 को आएंगे patna, राजद के राष्ट्रीय कार्यकारिणी में शिरकत करेंगे 26 राज्यों के प्रतिनिधि। जी हाँ, राजद के राष्ट्रीय अध्यक्ष लालू प्रसाद की अध्यक्षता में राष्ट्रीय कार्यकारिणी की बैठक patna में 10 फरवरी को होगी। राष्ट्रीय कार्यकारिणी की बैठक में भाग लेने के लिए लालू प्रसाद 9 फरवरी को patna में आ जाएंगे। कार्यकारिणी में 26 राज्यों के 250 से अधिक प्रतिनिधि भाग लेंगे। राजद इस कार्यकारिणी की बैठक को लेकर व्यापक तैयारियां कर रहा है। अगली बड़ी खबर, राज्य के किसानों को 10 दिनों में मिल जाएगा फसल क्षतिपूर्ति का पैसा, भुगतान में देरी करने वाले अफसर नपेंगे। जी हाँ, बाढ़ और भारी बारिश से फसल का नुकसान होने के बाद सरकार द्वारा दी जाने वाली सहायता कृषि इनपुट अनुदान में देरी करने वाले अधिकारी कृषि विभाग के रडार पर आ गए हैं। कृषि मंत्री अमरेंद्र प्रताप सिंह ने मुख्यालय के स्तर पर लाखों मामले के लंबित होने के लिए तकनीकी कारणों के साथ साथ अधिकारियों की लापरवाही को भी जिम्मेदार माना है। मीडिया में प्रकाशित खबर पर संज्ञान लेते हुए कृषि मंत्री अमरेंद्र प्रताप सिंह ने शनिवार को बताया कि 10 दिनों के अंदर कृषि इनपुट अनुदान का पैसा किसानों के खातों में पहुंचा दिया जाएगा। आपको बता दें कि फसल क्षतिपूर्ति का पैसा 15 फरवरी तक पात्र किसानों के खाते में ट्रांसफर सुनिश्चित करने के आदेश दिए गए हैं। अगली बड़ी खबर, patna से गुवाहाटी जलमार्ग शुरू, saran के कालू घाट में बनेगा बंदरगाह, केंद्रीय मंत्री ने रवाना किया कार्गो। जी हां, patna को पूर्वी राज्यों से जोड़ने वाला एक नया जलमार्ग मिल गया है। यह जलमार्ग patna से कोलकाता बंदरगाह होते हुए असम तक है। शनिवार को patna से 200 टन चावल लेकर मालवाहक जहाज असम के पांडु के लिए रवाना हुआ। केंद्रीय मंत्री सर्बानंद सोनोवाल ने गाय घाट से इसे हरी झंडी दिखाई। भागलपुर, फरक्का, कोलकाता और त्रिवेणी होते हुए 2350 किलोमीटर की दूरी तय कर ट्रायल के रूप में भेजा गया एमवी लाल बहादुर शास्त्री नाम का यह कार्गो करीब 25 दिनों में पांडु पहुंचेगा। इस दौरान प्रोटोकॉल रूट के तहत यह कार्गो बांग्लादेश में 900 किलोमीटर का सफर तय करेगा। इसके बाद यह असम के डुमरी बॉर्डर से फिर भारत में प्रवेश करेगा। यहाँ से 250 किलोमीटर की दूरी तय कर कार्गो पांडु पहुंचेगा। अगली बड़ी खबर, बिहार में गाड़ी को नष्ट करने के लिए आधुनिक होंगे कबाड़ केंद्र, सीसीटीवी की निगरानी में होगी पूरी प्रक्रिया। जी हाँ, राज्य में गाड़ियों को नष्ट करने के लिए बनने वाले कबाड़ केंद्र आधुनिक होंगे। इसमें मानव हस्तक्षेप कम और मशीनों की भूमिका अधिक होगी। केंद्र में पर्यावरण संतुलन का खास ख्याल रखा जाएगा। आम लोगों के साथ ही गाड़ियों के नष्ट करने की पूरी प्रक्रिया सीसीटीवी की निगरानी में होगी, ताकि सरकार जब चाहे वह कबाड़ केंद्रों की पूरी प्रक्रिया की तहकीकात कर सके। अगली बड़ी खबर, गया में स्पेयर ट्रेन के तीन बोगियां बेपटरी। पहाड़पुर रेलवे स्टेशन के पास पटरी से उतरी ट्रेन तीन घंटे तक अप डाउन सेवा बाधित। जी हाँ, गया के पहाड़पुर रेलवे स्टेशन के ईस्ट केबिन के निकट गया से जा रही स्पेयर ट्रेन के तीन बोगियां डिरेल हो गई। स्पेयर ट्रेन में एक भी सवारी नहीं होने से किसी के हताहत होने की सूचना नहीं है। इससे करीब तीन घंटे तक ट्रेनों का परिचालन बाधित रहा। बताया जा रहा है कि सोमवार सुबह करीब पाँच बजे गया कोडरमा रेलखंड पर Paharpur railway station yard MT coaching rake का इंजन छठे कोच से लेकर तीन बोगियां बेपटरी हो गई। इससे पटरी के किनारे बिजली के पोल क्षतिग्रस्त हो गए। ट्रेन के बेपटरी होने के पूर्व जबरदस्त शॉर्ट सर्किट हुआ था। इसके बाद ट्रेन की बोगियां बेपटरी हुई। बिजली के शॉर्ट सर्किट होने से पहाड़पुर स्टेशन अंधेरे में डूबा है। और अंत की बड़ी खबर, एसिक ने तीन हजार आठ सौ बिरासी पदों पर निकाली है वैकेंसी। मैट्रिक इंटर पास और ग्रेजुएट भी कर सकते हैं अप्लाई। जी हाँ, यदि आप सरकारी नौकरी की तलाश में हैं तो यह खबर आपके लिए है। दसवीं, बारहवीं और स्नातक पास उम्मीदवारों के लिए ई एस I C ने बम्पर बहाली निकाली है। कर्मचारी राज्य बीमा निगम ने अपनी आधिकारिक वेबसाइट पर कुल तीन हजार आठ सौ बिरासी पदों के लिए बहाली निकाली है। 15 फरवरी तक उम्मीदवार आवेदन कर सकते हैं। आवेदन भरने के लिए एसिक की आधिकारिक website A S I C dot N I C dot in पर जाना होगा।
और अपना फॉर्म फिलअप करना होगा। कर्मचारी राज्य बीमा निगम ने स्टेनोग्राफर, अपर डिवीजन क्लर्क और मल्टीटास्किंग स्टाफ के रिक्त पदों के लिए अधिसूचना जारी की है। उम्मीदवार एक से अधिक आवेदन कर सकते हैं, लेकिन इसके लिए अलग अलग पदों के लिए उन्हें अलग अलग फॉर्म भरना होगा। आज के लिए आपका सवाल बताएं कि patna की तरह राज्य के सभी जिलों में स्कूल के टाइमिंग में बदलाव होना चाहिए या नहीं, इसका जवाब आप हमें नीचे कमेंट करके जरूर बताएं।